शहर में डेंगू का फैलाव कम ना हो सका। 24 घंटों में डेंगू के 36 नए मरीज सामने आ गए। सूबे भर में बयासी नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक हुई है।
शहर भर में डेंगू वायरस का फैलाव बढ़ गया। डेंगू के छत्तीस नए मरीज सामने आ गए। जिला लाहौर के अस्पतालों में इस वक्त डेंगू के बत्तीस मरीज ज़ेर इलाज हैं। रवां साल शहर में डेंगू के आठ सौ दस कंफर्म मरीज रिपोर्ट हुए। पंजाब में भी डेंगू मच्छर के वार जारी। चौबीस घंटे के दौरान सूबा भर में बयासी नए मरीजों में डेंगू की तस्दीक हुई। सरकारी अस्पतालों में इस वक्त डेंगू के तिरानवे मरीज ज़ेर इलाज हैं, जिनमें चार की हालत तशवीशनाक है। रवां साल पंजाब के तमाम अजला में डेंगू के एक हज़ार नौ सौ पैंसठ कंफर्म मरीज रिपोर्ट हुए। डेंगू मरीजों के लिए दो हज़ार छह सौ अठहत्तर बेड मुख्तस किए गए हैं। छिहत्तर बेड्स इस वक्त डेंगू मरीजों के ज़ेर इस्तेमाल हैं। सेक्रेटरी सेहत अली जान खान का कहना है कि डेंगू की रोकथाम के लिए शहरी महकमा सेहत की टीमों से तआवुन करें, अपने माहौल को साफ और खुश्क रखें। डेंगू बुखार के इलाज, मालूमात या शिकायत के लिए महकमा सेहत की फ्री हेल्पलाइन वन ज़ीरो डबल थ्री पर राब्ता करें। सज्जाद हुसैन, LahoreNews.
इंतजामी इकदाम के असरात मार्केट में नजर आने लगे हैं। चीनी की मसनूई तेज़ी को रिवर्स गियर लग गया है। परचून में चीनी के निर्ख एक सौ पचहत्तर रुपये फी किलो तक रह गए हैं। मजीद कमी का इम्कान भी है।
चीनी के निर्ख में मसनूई तेजी रुक गई। चीनी की कीमत में कमी का रुझान भी जारी है। चीनी के मुस्तकबिल के सौदों से सरमायाकारों ने हाथ खींच लिया। मार्केट में सिर्फ जरूरत की चीनी खरीदी जा रही है। थोक मार्केट में पचास किलो थैला आठ हजार चार सौ रूपए तक रह गया। चंद रोज कबल पचास किलो चीनी का थैला नौ हजार रूपए तक फरोख्त हो रहा था। परचून मार्केट में एक हफ्ते में चीनी पंद्रह रूपए किलो सस्ती हुई। मार्केट में चीनी एक सौ सत्तर से एक सौ पचहत्तर रूपए फी किलो तक बेची जा रही है। मार्केट जराये के मुताबिक चीनी के रेट में मजीद कमी का इम्कान है। आटे के निर्ख में भी कमी न आ सकी। बीस किलो आटे का थैला सताईस सौ से सताईस सौ पचास रूपए तक फरोख्त हो रहा है। खुला सुर्ख आटा एक सौ चालीस, खुला सफेद फाइन एक सौ पचास रूपए किलो दस्तियाब है। चक्की आटा एक सौ सत्तर रूपए फी किलो तक फरोख्त हो रहा है। कैमरामैन मोहम्मद बिलाल के साथ जाहिद आबिद, न्यूज़।
आपको बताएं, पंजाब हुकूमत और शुगर मिल्स मालिकान के दरमियान चीनी की कीमत पर तीन रोज से जारी मुज़ाकरात कामयाब हो गए। शुगर मिल्स मालिकान पंजाब हुकूमत को एक सौ चालीस रुपये फ़ी किलो चीनी फरोख्त करेंगे। निगरान वज़ीर आला ने पंजाब के एक हज़ार स्कूलों का इंतज़ाम और इंसराम मुस्लिम हैंड्स पाकिस्तान के सुपुर्द करने के उसूली फैसले की मंजूरी दे दी।
लियाकत अली की रिपोर्ट देखिए।
निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से शुगर मिल्स मालिकान के वफ्द की मुलाकात। वफ्द में हारून अख्तर, ज़का अशरफ, फवाद मुख्तार और दीगर शामिल थे। पंजाब हुकूमत और शुगर मिल्स मालिकान के दरमियान चीनी की कीमत पर तीन रोज से जारी मुज़ाकरात कामयाब हो गए। शुगर मिल्स मालिकान पंजाब हुकूमत को एक सौ चालीस रुपए फी किलो चीनी फरोख्त करेंगे। मोहसिन नकवी का कहना था कि पंजाब हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए सेंटर्स, मॉडल और इतवार बाजारों में खसूसी स्टॉल्स पर चीनी फरोख्त करेगी। मुलाकात में क्रशिंग सीजन अट्ठाईस अक्टूबर से शुरू करने पर इत्तेफाक किया गया।
मोहसिन नकवी से मुस्लिम हैंड्स पाकिस्तान के छह रुकनी वफ्द की मुलाकात। मुस्लिम हैंड्स पाकिस्तान के चेयरमैन सैयद लख्त हसनैन ने फलाही सरगर्मियों के बारे में ब्रीफिंग दी। पंजाब के एक हजार स्कूलों का इंतजाम व इंसराम मुस्लिम हैंड्स पाकिस्तान के सपुर्द करने का असूली फैसला। मोहसिन नकवी का कहना था कि मुस्लिम हैंड्स पाकिस्तान के तआवुन से बड़े अस्पतालों की इमरजेंसी को अपग्रेड करने पर गौर किया जाएगा। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी से चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के सदूर की भी मुलाकात। मोहसिन नकवी का कहना था कि पंजाब में इंडस्ट्रीज के फ़रोग के लिए तमाम मुमकिन सहूलतें और वसाइल मुहैया करेंगे। पहले फेज में लाहौर, मुल्तान, फैसलाबाद, सियालकोट, गुजरांवाला और रावलपिंडी में वन विंडो ऑपरेशन शुरू होगा। लियाकत अली, LahoreNews.
सब्जी मंडी में महंगाई का राज बरकरार। टमाटर एक सौ अस्सी रुपये फी किलो तक पहुंच गए। प्याज आलू के रेट की भी सेंचुरी हो गई। ब्रायलर गोश्त पाँच सौ उन्नीस रुपये फी किलो पर आ गया।
जाहिद आबिद की रिपोर्ट देखिए।
सब्जी मंडी में तेजी जारी है। टमाटर का सरकारी रेट एक सौ पच्चीस रुपये फी किलो तक पहुंच गया। मार्केट में टमाटर एक सौ साठ से एक सौ अस्सी रुपये फी किलो तक फरोख्त होने लगे। आलू और प्याज सौ रुपये फी किलो दस्तियाब हैं। लहसुन पाँच सौ पचास और अदरक ग्यारह सौ रुपये फी किलो हो गए। फूल गोभी एक सौ पचास, शिमला मिर्च दो सौ बीस, मटर तीन सौ पचास रुपये फी किलो बिकने लगे। टिंडे दो सौ, घिया कद्दू एक सौ बीस, तोरी और पालक अस्सी रुपये फी किलो तक बेचे जा रहे हैं। शहरी कहते हैं गोश्त तो क्या, अब सब्जी भी नहीं खरीद सकते, निर्ख इतने ज्यादा हो चुके हैं। ब्रायलर सस्ता होने के बावजूद आवाम की कुव्वत खरीद से बाहर। आठ रुपये फी किलो कमी के बाद ब्रायलर गोश्त के निर्ख पाँच सौ उन्नीस रुपये फी किलो मुकर्रर। फार्मी अंडे बदस्तूर तीन सौ तीन रुपये फी दर्जन रहे। कैमरामैन मोहम्मद बिलाल के साथ जाहिद आबिद, LahoreNews.
शहर लाहौर में एक हफ्ते के दौरान गंदम, चीनी, आटा और मैदा महंगा होने से बेकरी आइटम्स की कीमतों में भी इजाफा हो गया। शहरी मनमाने रेट्स पर अशिया खरीदने पर मजबूर हैं।
अशियाए खुर्दनोश की कीमतों में इजाफे ने शहरियों की नींदें उड़ा दी। कीमतें कंट्रोल करने में महकमा खुराक, कमिश्नर ऑफिस और ज़िला इंतजामिया बेबस दिखाई देने लगी। ओपन मार्केट में गंदम की कीमत में फीमन एक सौ पचास रुपये का इजाफा हो गया। गंदम की फीमन कीमत चार हजार छह सौ पचास से बढ़कर चार हजार आठ सौ रुपये हो गई। चीनी की सौ किलो की बोरी दो हजार रुपये इजाफे से अठारह हजार पाँच सौ रुपये की हो गई। बीस किलो आटे का थैला सौ रुपये इजाफे से अट्ठाईस सौ रुपये में फरोख्त हो रहा है। अस्सी किलो फाइन आटे की बोरी पाँच सौ रुपये इजाफे के बाद बारह हजार रुपये पर पहुंच गई। सादा रोटी दो रुपये बढ़ने से बीस रुपये में फरोख्त हो रही है। नान पाँच रुपये इजाफे से तीस रुपये में बिक रहा है। रस का पैकेट भी दस से तीस रुपये मजीद महंगा हो गया। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का कहना है कि गिरां फरोशों के खिलाफ असिस्टेंट कमिश्नर्स और मजिस्ट्रेट्स कार्रवाइयाँ कर रहे हैं।
अशिया खुर्दनोश के मयार और कीमतों की निगरानी को कोताही बरतने वालों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म है। नाकिस कारकर्दगी पर तीन प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स को शोकाज नोटिस जारी कर दिए गए हैं, जबकि तर्जुमान डी सी लाहौर के मुताबिक मजिस्ट्रेट नौरेज़ हमायूं, तहसीलदार शालीमार को नाकिस कारकर्दगी पर शोकाज नोटिस जारी किया गया है। मजिस्ट्रेट नजीबुल्ला, रेवेन्यू ऑफिसर तहसील सिटी को फील्ड में न जाने पर शोकाज जारी हुआ है। मजिस्ट्रेट मुजाहिद ज़िया तहसीलदार तहसील सिटी को भी नाकिस कारकर्दगी पर शोकाज जारी किया। मजिस्ट्रेट्स तीन रोज़ में नोटिस का जवाब दें, वरना इख्तियारात वापस ले लिए जाएंगे। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तस इलाकों में खुद जाने के पाबंद हैं।
अब कुछ बात करते हैं डॉलर के हवाले से। सितंबर का पहला हफ्ता डॉलर और रुपया दोनों के लिए सितमगर साबित हुआ। पहले डॉलर इंतहाई रिकॉर्ड सतह पर पहुंचा, लेकिन हफ्ते के आखिरी तीन रोज डॉलर की कदर खज़ां के पत्तों की तरह गिरती रही। ओपन मार्केट में डॉलर तकरीबन नौ फीसद सस्ता हो गया।
चंद माह से रुपया डॉलर के हाथों बेहाल था। यकम सितंबर को ओपन मार्केट में डॉलर रेट रिकॉर्ड तीन सौ बत्तीस रुपए की हद पर पहुंच गया और दो रोज इसी हद पर ट्रेड होता रहा, जबकि पाँच सितंबर को इंटरबैंक डॉलर रेट मुल्क की तारीख में पहली मर्तबा तीन सौ सात रुपए दस पैसे पर ट्रेड हुआ। फिर डॉलर के जखीरा अंदोजों और डॉलर स्मगलर्स के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन की पॉलिसी आई तो अगले तीन रोज में ही डॉलर के पाँव उखड़ने लगे। ओपन मार्केट में डॉलर की कदर अट्ठाईस रुपए कम होकर तीन सौ चार रुपए रह गई, जबकि इंटरबैंक डॉलर रेट भी हफ्ते के इख्तिताम तक तीन सौ तीन रुपए तक आ गया। मार्केट जराये के मुताबिक इस वक्त भी डॉलर अपनी हकीकी कारोबारी कदर से ज़्यादा रेट पर है और इसमें मजीद कमी की गुंजाइश भी मौजूद है। हुकाम की तरफ से डॉलर की गैर कानूनी नकलो हमल और ज़ख़ीरा अंदोज़ी रोकने की पॉलिसी जारी रही तो रुपए की कदर में मजीद बेहतरी हो सकती है, जिससे मुल्क की मईशत पर बेहतर असरात आएंगे।
शहर लाहौर डाकू के रहमो करम पर मॉडल टाउन में यूटिलिटी स्टोर के कैशियर को यरगमाल बनाकर पांच डाकू लाखों के नकदी और दीगर सामान लूट कर फरार हो गए और वारदात के सीसीटीवी फुटेज भी मंजर आम पर आ गई। क्लोज सर्किट फुटेज के मुताबिक असलहा बरदार डाकू स्टोर में लूट मार कर रहे हैं और मॉडल टाउन में वाक़ स्टोर से नकाबपोश मुलजिमान छः लाख रुपए और दीगर सामान ले गए। स्टोर मालिक का कहना है पुलिस ने ताहाल मुकदमा दर्ज नहीं किया।
आपको बताएं, स्टेज ड्रामों में फहाशी और उरियानी के खात्मे के लिए पंजाब हुकूमत का ऑपरेशन क्लीन अप अगले मरहले में दाखिल हो गया। स्टेज ड्रामे में मुजरे दिखाने पर शालीमार थिएटर को दोबारा सरबा मोहर कर दिया गया। इंतजामिया की कार्रवाई के दौरान theatre manager Mahmood Akhtar S O Ps की खिलाफ वर्जी करते पाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर लाहौर कैंट ने कार्रवाई के बाद थिएटर सरबा मोहर कर दिया। निगरान वज़ीर इत्तलाआत और सकाफत पंजाब आमिर मीर का कहना है कि पंजाब भर के थिएटर मालिकान को वार्निंग लेटर जारी कर दिए। पंजाब काउंसिल ऑफ आर्ट्स की जानिब से स्टेज ड्रामों के स्क्रिप्ट की मनसूखी के बाद ड्रामों पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई है। ड्रामेटिक एक्ट अठारह सौ छिहत्तर में तरमीम की मंजूरी तक किसी थिएटर में कोई ड्रामा नहीं दिखाया जाएगा। थिएटर्स में ड्रामों की नुमाइश के लिए पहले स्क्रिप्ट की मंजूरी लाजिम होगी। आमिर मीर ने वाज़ेह किया कि ड्रामे की नुमाइश से कबल फुल ड्रेस रिहर्सल करवाई जाएगी। रिहर्सल परफॉर्मेंस का मुआयना खुद हुकूमती नुमाइंदे करेंगे।
और बिजली चोरों की शामत आगे लेस्को रीजन में चौथे रोज भी ग्रैंड ऑपरेशन जारी है। लाहौर के पांच सर्कल समेत ओकाड़ा, शेखुपुरा, कसूर और ननकाना सर्कल्स में बिजली चोरों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की गई है।
तफसीलात फहद अमीन की इस रिपोर्ट में। लेस्को रीजन में बिजली चोरों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। चौथे रोज लाहौर के पांच सर्कल समेत ओकाड़ा, शेखुपुरा, कसूर और ननकाना सर्कल्स में ऑपरेशन किया गया। तर्जमान लेस्को के मुताबिक तमाम सर्कल में दो सौ अड़तालीस कनेक्शंस बिजली चोरी में मुलव्विस पाए गए। दो सौ सैंतालीस बिजली चोरों के खिलाफ मुकदमे की दरखास्तें मुतल्लिका थानों में दायर की गईं, जिनमें से एक सौ छब्बीस एफ I R registered हो चुकी हैं। ग्रैंड ऑपरेशन के दौरान अब तक एक हजार इकसठ बिजली चोरों को पकड़ा जा चुका है। एक हजार उनसठ मुलजिमान के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरखास्तें मुतल्लिका थानों में दी गईं। मुलजिमान के खिलाफ छह सौ पचपन मुकदमात दर्ज, जबकि उन्नीस बिजली चोरों को गिरफ्तार किया जा चुका है। बिजली चोरों के खिलाफ ऑपरेशन में बड़ी इंडस्ट्री और फैक्ट्रियां भी मुलव्विस पाई गईं। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से स्मोक की रोकथाम के लिए इकदाम जारी हैं। कूड़े को आग लगाने वालों के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाइयों का आगाज़ कर दिया गया। गुज़िश्ता तीस रोज़ में एक सौ पचास से ज़ायद चालान, साठ एफ आई आर दर्ज करवाई गई। कूड़े को आग लगाने के जुर्म में पाँच लाख तीस हज़ार रुपये से जायद के चालान किए गए। शहर के तमाम टाउन्स में स्क्रिपिंग एक्टिविटी का आगाज़ हो गया। सी ई ओ बाबर साहबदीन का कहना है कि L W M C smog की रोकथाम के लिए तमाम मुमकिन इकदाम कर रहा है। लोगों से गुजारिश है कि स्मोक से बचाव के लिए एल डब्ल्यू एम सी टीमों का साथ दें।
मेडिकल और डेंटल कॉलेजों में दाखिले के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के ज़ेर एहतमाम एम डी कैट का इम्तिहान सूबे भर से सड़सठ हज़ार जबकि सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में उन्नीस हज़ार चौदह उम्मीदवारों ने एम डी कैट का इम्तिहान दिया है। उम्मीदवारों ने पेपर को पिछले साल की निस्बत आसान करार दिया है।
तफसीलात ज़ैन अली की इस रिपोर्ट में।
मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस में दाखिलों के लिए एम डी कैट का इम्तिहान सूबे के ग्यारह शहरों में मुनक्किद हुआ। उनतीस मराकज़ में सूबे भर से सड़सठ हजार उम्मीदवारों ने इम्तिहान में हिस्सा लिया। इम्तिहान की निगरानी के लिए चार हजार अफराद का अमला रखा गया, जिसमें दो सौ पचास सुपरिटेंडेंट और तीन सौ पचास डिप्टी सुपरिटेंडेंट शामिल थे। लाहौर में नौ मराकज़ कायम किए गए, सात सेंटर्स लड़कियों और दो लड़कों के लिए मखसूस किए गए। लाहौर में उन्नीस हजार चौदह उम्मीदवारों ने एम डी कैट का इम्तिहान दिया, जिसमें तेरह हजार दो सौ उनसठ लड़कियाँ और पाँच हजार सात सौ पचपन लड़के शामिल थे। निगरान सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम ने जीसी यूनिवर्सिटी इम्तिहानी मरकज़ का दौरा किया। उनका कहना था कि तमाम तलबा तालबात और उनके असातिज़ा को आरामदेह माहौल दिया है।
जो सिलेबस दिया गया है पीएमडीसी का, उसके मुताबिक क्वेश्चंस फॉर्म किए गए हैं। अगर कोई बच्चा बच्ची ऐसा समझती है कि ये आउट ऑफ कोर्स क्वेश्चन आ गया है तो वो ईमेल एड्रेस उनको दे दिया गया है, वो चैलेंज करेंगे। हमारे माहिर बैठे हैं जिन्होंने पेपर बनाया है, जिनके क्वेश्चन बैंक डेवलप किया और फिर कंप्यूटर ने रैंडमाइजेशन से एक शफाफियत तरीके से ये सुबह जनरेट किया है क्वेश्चन।
तो वो फिर हम उसको इवन कंसिडर कर सकते हैं डिलीट करना, अगर कोई कि कोई आउट ऑफ कोर्स वो समझते हैं कि है।
इम्तिहान देने वाले उम्मीदवारों का कहना था कि पिछले साल की निस्बत इस मरतबा आसान पेपर आया है। इस मरतबा माहौल भी अच्छा था और स्टाफ भी तआवुन करने वाला था।
पेपर बिल्कुल इजी था, कोई इतना मुश्किल नहीं था। पास्ट पेपर में से काफ़ी क्वेश्चन रिपीट हुए पड़े थे, मतलब कि 2022 के पेपर में से काफ़ी क्वेश्चन रिपीट हुए थे। इस वजह से हमें आसानी हुई है पेपर में, कोई टेंशन नहीं हुई, कोई बिल्कुल रिलैक्स रहे हैं हम।
स्टाफ जो है वो काफ़ी कोऑपरेटिव थे, स्टाफ भी मतलब अपने आराम से बैठ के पेपर किया रिलैक्सेशन फेज में ना।
आउट ऑफ सिलेबस कुछ नहीं था, सारा कुछ सिलेबस ही था, इस बार इतना कोई मसला नहीं हुआ।
एम डी कैट इम्तिहान का दौरानिया साढ़े तीन घंटे का था, जो सुबह दस बजे शुरू होकर डेढ़ बजे ख़त्म हुआ। कैमरामैन जीशान जाहिद के साथ Zain Ali, Lahore news.
MD CAT test Queen Mary college इम्तिहानी सेंटर में असल दस्तावेज़ात साथ न लाने वाली तालिबात को एंट्री टेस्ट में शरीक होने की इजाज़त न मिली। मुतासरा तालिबात और उनके वालिदैन ने कॉलेज के बाहर शदीद एहतजाज किया।
राहील अली की रिपोर्ट देखिए।
ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, हमारा हक हमें दिया जाए, हमारा इम्तिहान आज ही लिया जाए, हमारा इम्तिहान आज ही लिया जाए।
मेडिकल कॉलेज में दाखिले के लिए entry test Queen Mary college इम्तिहान सेंटर में असल बेफार्म साथ न लाने वाली तालिबात को एम डी कैट टेस्ट में बैठने से रोक दिया गया। एंट्री टेस्ट की इजाज़त न मिलने पर तालिबात और वालिदैन ने कॉलेज के बाहर शदीद एहतजाज किया और इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की।
जुल्म के ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, हमारा हक हमें दो, हमारा हक हमें दो।
मुतासरा तालिबात और वालिदैन ने मुतालबा किया कि एंट्री टेस्ट देने की फौरी इजाज़त दी जाए। असल रोल नंबर स्लिप मौजूद, फिर भी असल बेफार्म मांगा जा रहा है। नादरा हेल्प सेंटर मौजूद होने के बावजूद बेफार्म की तस्दीक नहीं की जा रही।
यहाँ पे भी तो रोल नंबर स्लिप लेके आना, तो यहाँ से उनके बच्चों की यहाँ पे पिक्चर भी लगी है, ये देख सकते हैं आप। ये पिक्चर दिखा के बच्चों को अंदर नहीं लेके जा सकते थे। ये बच्चों के बच्चों के ओरिजिनल पिक्चर्स हैं, अंदर लेके जाते, बच्चों को दिखाते, बच्चों को बैठाते, वहाँ पे बच्चों का पेपर देते।
नादरा का काउंटर है जिन्होंने कोई तआवुन नहीं किया और यहाँ पे एक बच्ची ऐसी भी है जिनके पास ओरिजिनल जिनके पास ओरिजिनल बेफार्म है और उन्होंने उसको कहा, उन्होंने उस ओरिजिनल बेफार्म को कहा कि ये फेक है।
बेफार्म नहीं है। अब ये जो स्लिप बच्चों ने उठाई हुई है, देखें भाई, ये हमारी कौम के मामार हैं मुस्तकबिल के। मैं टीचर हूँ, तो इन बच्चों का साल ज़ाया हो, इन बच्चों के दिल दुखें, इनके वालदैन के दिल दुखें, मेरे वतन अजीज़ में ये क्या हो रहा है?
असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार अनम फातिमा ने भी तालिबात का मुतालबा रद्द कर दिया और असल दस्तावेजात को लाजिम करार दे दिया। कैमरामैन फ़खर अब्बास के साथ रहील अली, Lahorenews.
ज़मीन डॉट कॉम के ज़ेर एहतमाम पीसी होटल में कामयाब प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट का इनेकाद हुआ है। इवेंट में 40 से ज़ायद सरमायाकारी के मंसूबे भी पेश किए गए हैं। इवेंट में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत की है और इवेंट को शानदार करार दिया है।
ज़मीन डॉट कॉम के ज़ेर एहतमाम पीसी होटल में कामयाब प्रॉपर्टी सेल्स इवेंट सजाया गया। इवेंट में चालीस से ज़ायद सरमायाकारी के मनसूबे पेश किए गए। ज़मीन ओपल, ज़मीन जेट, ज़मीन फैंक्स, ज़मीन और मीम और ज़मीन क्वाड एंगल जैसे मनसूबे मुतारिफ करवाए गए। इवेंट में शहरियों ने भरपूर शिरकत की। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ज़मीन डॉट कॉम ज़ीशान अली खान इवेंट में खसूसी तौर पर शरीक हुए। तकरीब में ज़मीन डॉट कॉम के मॉडल भी पेश किए गए। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ज़ीशान अली खान ने कहा कि लोगों को बेहतर ज़िंदगी गुजारने के मौके फराहम करना वक्त की ज़रूरत है। हमारा अज़म बुलंद और सबने मिलकर पाकिस्तान को बुलंदियों पर लेकर जाना है।
हमारी टीम्स यहाँ पे पाँच सौ से ज़्यादा लोग हैं और हमारे बारह प्रोजेक्ट्स अपने यहाँ पे हैं। कॉन्फिडेंस के साथ आपको कह रहा हूँ, हमारा एक प्रोजेक्ट भी डिलीवर हुआ है, लोगों ने आके कहा है कि आपने इन हालात में टाइम पे कैसे बिल्ड कर दिया। तो कॉन्फिडेंस हमारा हाई है, पैशन भी हाई है। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग आएँ और आके मिल के हम पाकिस्तान को वापस उसी बुलंदी पे लेके जाएँ जिस बुलंदी का हमने हमेशा इरादा किया।
हेड डायरेक्टर एडमिन मरियम सलीम का कहना था कि ज़मीन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की कामयाबी के बाद मज़ीद नए प्रोजेक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं।
ज़मीन डेवलपमेंट का जो पहला प्रोजेक्ट है ज़मीन ओपल, वो तो अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुली कंप्लीटेड, हैंडेड ओवर और हमारे जो क्लाइंट्स हैं देव मूव्ड इन नाउ। बाकी आज हम uh, ज़मीन जेड और फीनिक्स की नियो की लॉन्च के लिए आए हैं और इंशाल्लाह पूरी उम्मीद है कि हमारी sales team is going to do wonders और जिस तरह हमें देव मेड देम प्राउड पहले के प्रोजेक्ट्स में, इंशाल्लाह इस वक्त भी they will make us proud.
Senior director sales Lahore Chaudhry Laiq Iftikhar ने कहा कि पूरी कोशिश है कि बैनुल अक़वामी मेयार के मुताबिक सार्फिन को लाइफ स्टाइल फराहम करें। अच्छी कारकर्दगी की वजह से अवाम का एतमाद आज भी हम पर बरकरार है।
Alhamdulillah, we are trying our level best to give the best buildings to the people in Lahore and the people who are coming to Lahore. It all buildings are of international standards. We have club, gym, cinema, swimming pool, sauna, rooftop gardens, basement parking, power backup generators. We are selling the lifestyle and it's a brand. Once you're buying something from the brand, you are buying a quality. And definitely whatever we commit, we try our level best to give better than that and on the time which is committed with the end users.
Event में director project sales Lahore Basil Hafeez, Ali Rehan, Usman Talat, Farooq Mohammad Khan और दीगर भी शरीक हुए। तकरीब के इख्तिताम पर केक भी काटा गया।